हम लोग लीनियर इक्वेशन को किस मेथड से सॉल्व करने जा रहे हैं? ग्राफिकल मेथड से। तो हेडिंग है आपका solving simultaneous linear equation graphically. Simultaneously linear equation का मतलब क्या होता है कि दो इक्वेशन आपको दिया रहेगा ग्राफ का मतलब, या फिर दो लीनियर इक्वेशन हो गया a one x plus b one y plus c one is equal to zero और दूसरा equation a two x plus b two y plus c two is equal to zero. तो आपको पता होगा कि इसे लीनियर इक्वेशन कहा जाता है, कहा जाता है ना। इस तरह का जो इक्वेशन रहता है, यानी कि आप कह सकते हो कि two x minus three y minus seven is equal to zero, five x plus four y minus eight is equal to zero. तो ये दो तरह का जो इक्वेशन है इसको बोला जाता है लीनियर इक्वेशन, क्योंकि x और y का जो पावर है वो वन है। तो x और y का जब पावर है वन है तो उसको हम लोग लीनियर इक्वेशन बोला बोलते हैं। और वही x का पावर दो हो जाए, y का पावर दो हो जाए तो वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोला जाएगा। तो यहाँ पे हमारा कहानी कुछ ऐसा है कि लीनियर इक्वेशन को ग्राफिकली सॉल्व करना है। तो पहले समझते हैं इस चीज़ को कि अगर लीनियर इक्वेशन है तो नाम से ही क्लियर है, नाम से ही क्लियर है क्लियर है कि लाइन होगा। लीनियर इक्वेशन का मतलब क्या है हमारा कि जो ग्राफ आएगा इसका वो क्या आएगा, ग्राफ जो आएगा एक स्ट्रेट लाइन आएगा, स्ट्रेट लाइन आएगा, क्योंकि लीनियर इक्वेशन है ना। बात समझ में आया? तो लीनियर इक्वेशन है तो उसका ग्राफ स्ट्रेट लाइन आएगा। अब दो ठो हमारा स्ट्रेट लाइन है, ये भी पहला स्ट्रेट लाइन है एल वन और ये दूसरा स्ट्रेट लाइन है एल टू। पहला एल वन जो है a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो, ऐसा हमेशा होगा कि पहला इक्वेशन को आप एल वन बोल दो और दूसरे इक्वेशन को आप एल टू बोल दो। तो दो स्ट्रेट लाइन के बीच क्या क्या हो सकता है, तो तुम देखोगे कि पहला केस ये हो सकता है कि if both line both line L one and L two intersect each other, intersect each other, मतलब हो सकता है ऐसा कि जब आप तुम ग्राफ बनाने जाओ, ग्राफ के में क्या होता है कि एक वाई एक्सिस होगा, एक एक्स एक्सिस होगा और ओरिजिन होगा। ग्राफ कैसे बनाते हैं वो अलग चीज़ है, ग्राफ हम लोग बनाने सीखेंगे, लेकिन पहले ये समझते हैं कि दो स्ट्रेट लाइन अगर है तो ग्राफ बनाएंगे तो होगा क्या भैया, या तो ग्राफ इस तरह से आएगा, इंटरसेक्ट कर जाएगा कहीं ना कहीं, मान लो पहला स्ट्रेट लाइन एल वन कुछ इस तरह से गया और दूसरा स्ट्रेट लाइन कुछ इस तरह से गया, तो दो स्ट्रेट लाइन हमारा क्या हो सकता है? चलो ग्राफ अभी सोचो, ग्राफ छोड़ो, इसको ग्राफ को छोड़ो, बस ये समझो कि दो स्ट्रेट लाइन के बीच में क्या होगा, दोनों इंटरसेक्ट कर सकता है ना। एल वन बराबर जीरो और एल टू बराबर जीरो, बोलो। तो दो ग्राफ अगर इंटरसेक्ट करेगा, ये केस हो सकता है एक ठो। दूसरा केस हो सकता है कि पहला स्ट्रेट लाइन और दूसरा स्ट्रेट लाइन इंटरसेक्ट ही नहीं कहीं करे, पैरेलल हो जाए, पहला स्ट्रेट लाइन और दूसरा स्ट्रेट लाइन भी ऐसा ही हो जाए, थोड़ा सा जगह छोड़ के, तो क्या ये कभी इंटरसेक्ट करेंगे? अरे लाइन तो बढ़ते जाएगा, ये एरो होता है दोनों तरफ, कहीं नहीं इंटरसेक्ट करेगा। लाइन सेगमेंट बनाने का तरीका है कि आप यहाँ पे एक अगर लाइन सेगमेंट बना रहे हो यानी लाइन का टुकड़ा बना रहे हो तो यहाँ पे बिंदु देते हो, अगर बिंदु नहीं देते हो तो उसे स्ट्रेट लाइन माना जाता है। मतलब ये चीज और इसी चीज को ऐसे भी बनाते हैं एरो दे के, मतलब आप एरो दो दोनों तरफ या ना दो, स्ट्रेट लाइन माना जाएगा। स्ट्रेट लाइन का कोई छोर नहीं होता है, वो बढ़ते जाएगा। लेकिन वही लाइन सेगमेंट हो जाएगा तो वहां पे एक बिंदु देना पड़ेगा, दो ठो, दो को बिंदु देने का मतलब वहीं तक लाइन फिक्स है। तो अब जरा सोचो कि अगर दोनों लाइन पैरेलल हो जाए तो कहीं मिलन होगा ही नहीं, तो इंटरसेक्ट तो होगा नहीं। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि if both line if both line L one and L two क्या आर पैरेलल, ये भी कंडीशन हो सकता है। और तीसरा एक कंडीशन ये हो सकता है, मतलब ये इफ मत लिखो, ये लिख सकते हो केस वन, केस वन दो लाइन के बीच ये कंडीशन हो सकता है, केस टू दो लाइन के बीच ये कंडीशन हो सकता है, और केस थ्री तीसरा केस ऐसा भी बन सकता है कि पहला लाइन ऐसा है एल वन बराबर जीरो और दूसरा लाइन भी यही आ जाए, मतलब दोनों लाइन दोनों लाइन क्या हो जाए, सेम हो जाए। सेम हो जाएगा तो इंसिडेंट कर जा सकता है। तो दो लाइन है वो क्या क्या हो सकता है, या तो इंटरसेक्ट करेगा या पैरेलल निकल जाएगा और या फिर एक दूसरे के ऊपर आ जाएगा। यही तीन कंडीशन होता है लाइन के बीच में। तो हम बारी बारी से जब हम इसको ग्राफ बनाएंगे जब क्वेश्चन का, तो हम दोनों इक्वेशन को एक ही ग्राफ में बनाएंगे। तो ये भी कभी कभी देखेंगे, ये पैरेलल वाला भी कभी कभी देखेंगे, और कभी कभी दोनों लाइन एक ही लाइन आ जाएगा, ये भी देखेंगे, ठीक है ना। तो अब जो है हम लोग ग्राफिकली कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है।
ये इंट्रोडक्शन था तुम्हारा। चलो देखो, तो अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा कि दो जो ग्राफ है यानी कि स्ट्रेट लाइन है या फिर आप लीनियर इक्वेशन है, इसमें हम ये सीखे कि linear equations ka graph straight line होता है, पहला चीज। अब वो दो स्ट्रेट लाइन इंटरसेक्ट कर सकता था, पैरेलल हो सकता था या कोइंसिडेंट कर सकता था। तो ऐसे केस में सॉल्यूशंस कितने मिलेंगे, है ना, क्या होगा तो कितना सॉल्यूशन मिलेगा। तो सुनो एक बात, अब हम लोग हल्का सा देख लेते हैं सॉल्यूशंस के बारे में, सॉल्यूशन के बारे में, क्योंकि सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है पहले ये भी सीख लो। सॉल्यूशन का मतलब होता है, जैसे मान लो ये two x plus three y बराबर पाँच है और seven x minus eight y is equal to minus one है। तो हम कहेंगे सॉल्यूशन का मतलब क्या, तो सॉल्यूशन का मतलब होता है कि x का वैल्यू और y का वैल्यू ऐसा जो साइमल्टेनियसली साइमल्टेनियसली इसको भी सेटिस्फाइड करे और इसको भी सेटिस्फाइड करे, तब हम उसको सॉल्यूशन बोलते हैं। मतलब कि the values of x and y for which both the equation is satisfied simultaneously. तो उसको सॉल्व करने का बहुत सारा मेथड है, लेकिन अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, ग्राफिकल मेथड। तो वैसे हम बता देते हैं कि इसमें हम मन में सोचे थे कि x बराबर वन और y बराबर वन ले लेते हैं। तो देखो x बराबर वन डालोगे तो दो, आप वन डालोगे y का वैल्यू तो तीन, तीन एकम तीन, तो तीन दो पाँच आ ही गया। x का वैल्यू वन डालोगे तो सात एकम सात, आठ में वन का वैल्यू डालोगे तो माइनस वन, तो माइनस आठ माइनस वन, सही है ना। तो ये होता है यूनिक सॉल्यूशन, ये होता है यूनिक सॉल्यूशन, इसके अलावा और कोई सॉल्यूशन नहीं मिलेगा, ठीक ना। तो ग्राफ के पास ग्राफ के पास क्या होगा कि अगर ग्राफ इंटरसेक्ट कर गया, ध्यान से सुनना, अगर ग्राफ तुम्हारा इंटरसेक्ट कर गया तो तुम खुद सोचो कि कोऑर्डिनेट एक्सिस के हिसाब से, कोऑर्डिनेट एक्सिस के हिसाब से अगर देखो तो ऐसा, ये मान लो लाइन वन है और ये मान लो लाइन टू है, तो लाइन वन पे और लाइन टू पे कोई ऐसा पॉइंट है जो कॉमन है? कॉमन का मतलब ऐसा पॉइंट जो दोनों लाइन पे मौजूद हो। ये वाला पॉइंट जो इंटरसेक्ट किया है, ये वाला पॉइंट एल वन पे भी है और एल टू पे भी है। तो पॉइंट का निर्माण कैसे होता है? क्लास नाइन्थ में भी तुम पढ़े हो कि एक पॉइंट बनाने के लिए एक्स में भी चलना पड़ेगा और कुछ, और वाई में भी चलना पड़ेगा कुछ।
ना। जैसे दो कॉमा चार होता है तो दो कॉमा चार का मतलब क्या कि एक्स में दो चलो और वाई में चार चलो, तब ना पॉइंट पे पहुंचोगे। तो एक पॉइंट बनने के लिए एक्स और वाई दोनों जिम्मेदार है। ए मान लो आ गया y और मान लो एक्स का वैल्यू, चलो कोई दिक्कत नहीं है, एक्स वन वाई वन कर लेते हैं। तो ये एक्स वन वाई वन ऐसा पॉइंट होगा जो दोनों में होगा ना। तो ये हमारा कहने का मतलब है कि solution of linear equation in two variables का मतलब हुआ कि अगर ग्राफ एक जगह इंटरसेक्ट किया है तो कोऑर्डिनेट से देखो, कोऑर्डिनेट से देखोगे तो ये एक्स वन डिस्टेंस कहलाएगा और ये वाई वन डिस्टेंस कहलाएगा। तो ये एक्स वन वाई वन ऐसा पॉइंट है जो एल टू के ऊपर भी है और एल वन के ऊपर भी है। लेकिन जरा सोचो कि यहाँ वाला पॉइंट अगर लेते हैं तो ये एल टू पर है, एल वन पर नहीं है। यहाँ पे पॉइंट लेते हैं तो ये एल वन वाले लाइन पे है, एल टू पे नहीं है। तो एक लाइन का अगर हम सॉल्यूशन पूछे कि एक लाइन का कितना सॉल्यूशन होता है, तो एक लाइन का there are many solution. अगर हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन है केवल तो इसका इनफाइनाइट सॉल्यूशन होगा, क्योंकि इनफाइनाइट पॉइंट ना आएगा इस पे, एगो दूगो पॉइंट है हमारा। तो कोऑर्डिनेट के हिसाब से x one y one, x two y two, x three y three, ये सब आते रहेंगे। बात समझ में आया? बोलो। तो यहां कहने का ये मतलब है कि एक स्ट्रेट लाइन का इनफाइनाइट सॉल्यूशन होता है, लेकिन जैसे ही स्ट्रेट लाइन दो ठो एक साथ बनाना पड़ता है, इसीलिए इसको सिस्टम बोला जाता है। सिस्टम का मतलब एक साथ दोनों लिखा गया, तो ऐसा पॉइंट ढूंढोगे जो दोनों को सेटिस्फाइड करे, और दोनों को सेटिस्फाइड करने वाला कॉमन पॉइंट ही होगा। तो जरा सोचो कि क्या इसके अलावा, एक पॉइंट के अलावा और भी कोई पॉइंट मिल पा रहा है? तो अगर ग्राफ बनाए और इंटरसेक्ट कर गया तो हमको उसका यूनिक सॉल्यूशन बोलना चाहिए कि केवल एक और केवल एक सॉल्यूशन मिलेगा, और ग्राफ अगर इंटरसेक्ट करेगा तब, याद रहेगा। तो जब हम ग्राफ बनाएंगे और ग्राफ केवल एक जगह इंटरसेक्ट करेगा तो हम कहेंगे कि एक ही पॉइंट है जो दोनों लाइन को, दोनों लाइन के ऊपर मौजूद है, मतलब एक ही पॉइंट है जो दोनों लाइन को एक साथ सेटिस्फाइड करेगा, मतलब कि इंटरसेक्शन वाले केस में यूनिक सॉल्यूशन होगा। ठीक है, ये बात समझ में आ गया। दूसरा केस ये होता है कि अगर लाइन पैरेलल हो जाए, अगर लाइन क्या हो जाए तुम्हारा, पैरेलल हो जाए। जरा सोचो कि स्ट्रेट लाइन हम तो बना रहे हैं और स्ट्रेट लाइन बनाए और उसके बाद कुछ ऐसा स्ट्रेट लाइन आ गया, ये और ये, एल वन बराबर जीरो, एल टू बराबर जीरो, पहला इक्वेशन दूसरा इक्वेशन, कहीं मिलने का संभावना नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि ये ऊपर मिल जाएगा तो थोड़ा सा बराबर बना लीजिए, पैरेलल कर लीजिए। तो अब जरा सोचिए कि ये अगर कहीं मिलेगा ही नहीं, कहीं मिलेगा ही नहीं, तो क्या ऐसा कोई पॉइंट मिल पाएगा जो दोनों पर एक साथ हो? कभी भी लेंगे, यहां पे पॉइंट लेंगे तो एल वन को एल टू को सेटिस्फाइड करेगा, एल वन को नहीं करेगा क्योंकि एल वन पे मौजूद ही नहीं है। तो ऐसा कोई कॉमन पॉइंट ही नहीं मिल पाएगा। तो इस केस में हम बोलते हैं कि उस स्ट्रेट लाइन का या सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन का कोई सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। समझ गए बात को? ये चीज समझना है कि अगर ग्राफ पैरेलल हो गया तो नो सॉल्यूशन मिलेगा, क्योंकि एक अभी पॉइंट है ही नहीं जो दोनों पे एक साथ हो। एक पे तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन मिलता है, हम जानते ही है, लेकिन अगर एक साथ दो इक्वेशन दे दिया, मतलब ऐसा पॉइंट वो पूछ रहा है जो दोनों को एक साथ सेटिस्फाइड करे, तो एक साथ सेटिस्फाइड करने वाला पॉइंट पैरेलल वाली कहानी में नहीं मिलेगा। तीसरा केस ये होता है कि अगर पहला लाइन आया ये और दूसरा लाइन भी आ गया यही, इसी के ऊपर। अब तुम खुद सोच के बताओ कि एल वन भी इसी पे है, एल टू भी यही है, तो इसमें हमारा सॉल्यूशन कितना मिलना चाहिए? इनफाइनाइट। काहे इनफाइनाइट? क्योंकि पहला लाइन का हर एक पॉइंट दूसरे पॉइंट के हर एक पॉइंट पर मौजूद है। क्योंकि ये पॉइंट जब लेंगे तो वो एल वन पे भी है, एल टू पे भी है, ये पॉइंट लेंगे तो भी वो भी एल वन पे भी है, एल टू पे है, ये पॉइंट लेंगे तो वो भी एल वन पे एल टू पे भी है, ये भी लेंगे एल वन पे एल टू पे है, तो ये इनफाइनाइट पॉइंट मिला कि नहीं मिला? लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता है कि इनफाइनाइट सॉल्यूशन है तो दुनिया का हर एक पॉइंट सेटिस्फाइड करेगा। इनफाइनाइट सॉल्यूशन है, बहुत अधिक सॉल्यूशन मिलेगा, क्योंकि ये लाइन रुकेगा नहीं, ये बढ़ते रहेगा, ये बढ़ते रहेगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दुनिया का हर एक पॉइंट सेटिस्फाइड करेगा। क्यों नहीं? क्यों नहीं? ये बात सही है, क्योंकि जरा सोचो कि हमारे ग्राफ में यहां भी तो एक पॉइंट है, यहां भी तो एक पॉइंट है। समझ में आ रहा है बात? तो भले इनफाइनाइट सॉल्यूशन है लेकिन सारा पॉइंट सेटिस्फाइड नहीं करेगा फिर भी, लेकिन ये बात तो पक्का है कि बहुत सारा पॉइंट सेटिस्फाइड करेगा। समझ गए बात को?
इसको नोट करके फटाक से लिख लो। चलिए ये बात आप लोग नोट करके लिख लीजिए कि solutions of system of linear equation. System of linear equation का मतलब दो लाइन आपको एक साथ दिया रहेगा, नोट करके यहाँ लिख ही लीजिए, A one x plus B one y plus C one बराबर जीरो, और एक इक्वेशन और होगा A two x plus B two y plus C two बराबर जीरो। तो दो लाइन है, तो पहला बोला यूनिक सॉल्यूशन। यूनिक सॉल्यूशन को ही मैथ की भाषा में एक और बोलते हैं one and only one solution. ये तब पॉसिबल है if graph intersect, अगर दोनों ग्राफ इंटरसेक्ट कर रहा है तो केवल एक और केवल एक सॉल्यूशन मिलेगा, जिसको यूनिक सॉल्यूशन के नाम से जानते हैं। दूसरा है no solution if graphs are parallel. अगर हम ग्राफ बनाएं और ग्राफ हमारा पैरेलल आ गए तो ऐसा कोई पॉइंट नहीं मिलेगा जो दोनों में एक साथ कॉमन हो। फिर ये बोला गया infinite many solution if graphs in coincide, माने पहला लाइन और दूसरा लाइन एक दूसरे के ऊपर ही आ गया, माने एल वन बराबर जीरो एल टू बराबर जीरो दोनों एक ही है, तो इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन, क्योंकि इस केस में इनफाइनाइट सॉल्यूशन मिलेगा। तो आप याद रखिएगा इसको। अगले क्लास में हम लोग क्या करेंगे कि ग्राफ बना, ग्राफ से लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करने सीखेंगे, ठीक है ना। ग्राफ पेपर जरूर रख लीजिएगा, अगले क्लास में पढ़ते समय ग्राफ पेपर या ग्राफ खरीद के रख लीजिएगा, क्योंकि तभी आपको सॉल्यूशन दिखेगा। Thank you.